DAGMAR approach, काफ़ी लोग इसको dagmar थ्योरी भी बोलते हैं और काफ़ी लोग इसको dagmar model भी बोलते हैं और काफ़ी लोग तो इसका नाम सुन के ही घबराते हैं कि क्या चीज़ है भाई ये। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPT wale. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं dagmar approach के बारे में। और जितना इसका नाम सुनने में अजीब लगता है उतना ये टॉपिक अजीब है नहीं, ये आपको इस वीडियो के एंड में पता चल जाएगा। और ये जो टॉपिक है ये एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, अगर आपका कोई एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड सब्जेक्ट है उसका एक मेन इंग्रेडिएंट माना जाता है। तो अगर आपका एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड सब्जेक्ट है तो इस टॉपिक को स्किप मत करना, ठीक है। तो लास्ट तक देखना आप इस वीडियो को ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाओ। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या होता है कॉन्सेप्ट dagmar का, क्या होता है ACCA, क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं dagmar approach के, क्या इसके Importance होते हैं, क्या कुछ examples हो सकते हैं इसके, और क्या इसके कुछ Criticism होते हैं। क्योंकि ये तो प्रकृति का नियम है भाई कि आप कुछ भी चीज़ बहुत बेस्ट बना लो, कहीं ना कहीं उसका Criticism तो निकाल ही लेते हैं लोग, ठीक है। जो कि अगर देखा जाए तो ज़रूरी भी होता है इंप्रूवमेंट के लिए। अगर कोई क्रिटिसाइज करने वाला नहीं होगा तो फिर आप इंप्रूव नहीं कर पाओगे उस चीज़ को। आपको लगेगा सब तारीफ ही कर रहे हैं तो सब कुछ बेस्ट ही होगा। सब कुछ बेस्ट नहीं होता है किसी भी चीज़ में, एरिया ऑफ इंप्रूवमेंट हमेशा होता है। तो <laughs> मोटिवेशन आज के लिए बहुत हो गया। स्टार्ट करते हैं dagmar के Full form के साथ। तो आपको क्या लगा था कि dagmar एक वर्ड होता है? dagmar एक वर्ड नहीं होता है, dagmar एक एक्रोनिम होता है जिसकी Full form होती है। इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, डैग और मार, ठीक है, समझने के लिए, लेकिन ये एक ही होता है, ठीक है। डैग का मतलब होता है डिफाइनिंग एडवर्टाइजिंग गोल्स, कि जो भी आप एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, जैसे कोई कंपनी है उसको अपने प्रोडक्ट की एडवर्टाइजिंग करनी है मार्केट में, मार्केट में जितने भी कस्टमर है ना, ये जो भी पोटेंशियल कस्टमर है उनको बताना है कि हाँ भाई हमारा भी प्रोडक्ट है कुछ। तो अगर वो एडवर्टाइजिंग करती है तो उसके कुछ गोल्स होंगे ना एडवर्टाइजिंग के, वो तो कुछ सोच के करेगी ना कि हम एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं तो ऐसे तो कर ही नहीं रहे हैं, ऐसे तो पैसा वेस्ट कर नहीं रहे हैं एडवर्टाइजिंग में, कुछ ना कुछ उससे रिटर्न सोच रही होगी, वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट सोच रही होगी, कुछ ना कुछ गोल सोच रही होगी कि इतने लोगों को रीच आउट करना है, जो भी चीज़ें हैं। वही होता है मीनिंग डैग का, DAG का। और मार का मतलब होता है टू मेजर एडवर्टाइजिंग रिजल्ट्स। तो दोनों इंटरकनेक्टेड हैं, क्योंकि डैग का मतलब होता है कि एडवर्टाइजिंग गोल एक बार सेट कर लो ताकि आप एडवर्टाइजिंग के रिजल्ट्स जो आएंगे ना उनको मेजर कर सको। जैसे कि क्या होता है, आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, मतलब सारे स्टूडेंट्स पे अप्लाई नहीं होता ऑब्वियसली, कुछ स्टूडेंट्स होते हैं कि उनका है ना कुछ एक पहले से टारगेट रहता है, पहले से गोल रहता है कि हाँ भाई इतने मार्क्स लाने हैं, इतने परसेंट लाने हैं। तो जब रिजल्ट आता है तो वो मेजर कर पाते हैं कि हमने इतना सोचा था और इतने परसेंट आए हैं, तो कहाँ पे कमी रह गई या कहाँ पे जो भी चीज़ें रह गई वो। तो कहने का मतलब यही है, कहने का तात्पर्य यही है कि एडवर्टाइजिंग गोल अगर आप सेट करोगे तभी आप एडवर्टाइजिंग रिजल्ट्स मेजर कर पाओगे। उसी के ऊपर पूरी बेस्ड है ये dagmar approach, ठीक है। और ये दी गई थी रसल कोहली के द्वारा। रसल मतलब आईपीएल वाला आंद्रे रसल नहीं, ठीक है, और कोहली मतलब विराट कोहली नहीं, I know bad joke है, लेकिन समझने के लिए, नाम याद करने के लिए, ठीक है। Developed by Russell Colley, रसल कोली इस अप्रोच को लेकर आए थे। रसल कोली ने यह ऑब्जर्व किया था कि जो कंपनीज हैं वो एडवर्टाइजिंग में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट तो कर रही हैं, बहुत एक ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी जाता है एडवर्टाइजिंग में, लेकिन उस चीज़ की मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट लेने के लिए कि एडवर्टाइजिंग कितनी इफेक्टिव है, कंपनीज को बहुत सारी और मार्केटिंग एक्टिविटीज़ करनी पड़ती थी। ठीक है, बस इससे पता नहीं चलता था कि अगर वो एडवर्टाइजिंग कर रही है तो उससे रिटर्न कितना आ रहा है, क्योंकि एडवर्टाइजिंग में इतना जोर नहीं दिया जाता था। तो रसल कोली ने ये चीज़ ऑब्जर्व करी और उसके बाद वो dagmar अप्रोच लेकर आए, ताकि एक ही अप्रोच हो जिससे एडवर्टाइजिंग भी कर रही है कंपनी और उसके रिजल्ट्स भी मेजर कर पा रही है। अब जैसे मान लो आपकी गली में कोई ठेले वाला आता है, मतलब इसका ही दूसरा पार्ट है ये, अभी तक जो बताया वो याद रखना और बाकी ये एग्जाम्पल हम पूरी वीडियो में यूज करेंगे। आपकी गली में आता है फ्रूट वाला आता है मान लो, तो उसका वो देखा वे बेचने का क्या होता है, अंगूर लो, सेब लो, जो भी चीज़ें रखता है वो, पपीता लो, अनार लो, ऐसे करके वो मतलब एक गाना सा बना देता है, एक स्लोगन सा बना देता है, ताकि जो लोगों का अटेंशन है वो सीख कर पाए। ठीक है, एक लेटेस्ट एग्जांपल देता हूँ, आप समझ जाओगे। Kacha badam वाले अंकल, भाई वो Kacha badam वाला गाना क्यों गा रहे हैं? वो Kacha badam वाला गाना इसलिए गा रहे हैं ताकि लोगों का अटेंशन आए उनकी तरफ और उनसे वो ज़्यादा से ज़्यादा खरीदें चीज़ें। ठीक है, तो अटेंशन सीख करने के लिए ये जो चीज़ें करते हैं ये लोग, जैसे बसेज में आपने देखा होगा, बसेज में काफ़ी सेल्समैन आते हैं भाई, बहुत सारे गाने वाने भी बना देते हैं, कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, कुछ ना कुछ हंसी मजाक करते हैं, ताकि लोग उनसे मतलब उनकी तरफ उनका ध्यान जाए और उनसे वो चीज़ें खरीदें। इनको एक शॉर्ट में एडवर्टाइजिंग की लैंग्वेज में बोलते हैं creation of a communication task to achieve goals. Communication task create कर रहे हैं ये लोग कि कस्टमर्स को पता चले कि वो भी हैं, कुछ बेच रहे हैं, क्योंकि कस्टमर्स को अगर पता ही नहीं चलेगा तो कस्टमर्स को मतलब नॉलेज ही नहीं रहेगी ना उस प्रोडक्ट की या जो भी सामान वो बेच रहे हैं उसकी, तो खरीदना तो बहुत दूर की बात है। ठीक है, तो dagmar में यही दो चीज़ें आती हैं। पहला आता है कि गोल्स बना लो आप जो भी चीज़ें हैं, और उसके बाद उन गोल्स को अचीव करने के लिए communication task बनाओ। ठीक है, ताकि आपके वो जो गोल्स हैं, जो आपने गोल्स बना रखे हैं, वो अच्छे से अचीव हो पाए, एग्जीक्यूट हो पाए। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल्स याद रखना है मस्त, लास्ट तक हम इस वीडियो में यूज करने वाले हैं। तो अभी लिखने वाली लैंग्वेज में देख लेते हैं कि dagmar होता क्या है। DAGMAR is a concept used in advertising to set advertising objectives and goals. तो dagmar को एक कॉन्सेप्ट बताया गया है जो एडवर्टाइजिंग कंपनीज यूज करती हैं, मतलब एडवर्टाइजिंग करने के लिए कंपनीज यूज करती हैं। एक टूल मान लो आप, जिसके जरिए वो एडवर्टाइजिंग के गोल्स या ऑब्जेक्टिव सेट करती हैं कि एडवर्टाइजिंग के जरिए वो करना क्या चाहती हैं। ठीक है, उनका गोल क्या है, लोगों के दिमाग में उस इमेज बनाना है उस प्रोडक्ट की, या लोगों को आ, मतलब परसुएट करना है उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, या इतने लोगों तक रीच आउट करना है, जो भी चीज़ें हैं। ठीक है, Russell suggested two main ways that maximum ROI could be achieved with the usage of advertising alone. ठीक है, रसल ने जैसे ऑब्जर्व किया था कि एडवर्टाइजिंग तो कर देती है कंपनी, लेकिन उसका आरओआई, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जानने के लिए कि उससे कितना रिटर्न आ रहा है, कंपनीज को बहुत सारी और एक्टिविटीज करनी पड़ती हैं। तो रसल ने ये दो तरीके बताए जिनके जरिए एडवर्टाइजिंग के जरिए ही आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जान सकते हो।
Hence, a company which was thinking of 10 different ways to market its product could check the ROE from advertising when it wanted to study how effective its advertising was. तो अगर कंपनीज को पहले क्या करती थी कंपनीज एडवर्टाइजिंग की इफेक्टिवनेस जानने के लिए 10-11 तरीके की और मार्केटिंग एक्टिविटीज सोचने लग जाती थी कि उससे पता चले कि हमारी एडवर्टाइजिंग कितनी इफेक्टिव हुई है, कितने लोग हमारे प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं। लेकिन dagmar अप्रोच के जरिए, एक एडवर्टाइजिंग के जरिए ही आप उसका इफेक्टिवनेस भी जान पाओगे, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी जान पाओगे। ठीक है। The two core thing on which the DAGMAR model stood were, अब जो दो तरीके बताए हैं रसल ने कि इन दो तरीकों के जरिए ही आप इफेक्टिवनेस भी जान लोगे, एडवर्टाइजिंग भी कर लोगे, सब कुछ कर लोगे। वो दो तरीके क्या हैं? सबसे पहला है creation of communication task to achieve goals, कि जो भी communication टास्क है किस तरीके से आप कम्युनिकेट करने वाले हो कस्टमर के साथ, वो क्रिएट करो। उसके बाद है defining the objectives of communication task in a manner that the results can be measured. ठीक है, उसके बाद क्या है, ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करना। आपके पास ऑब्जेक्टिव रहेगा, आपके पास गोल रहेगा कि आपको अचीव क्या करना है उस communication टास्क से, तो आप रिजल्ट्स को मेजर कर पाओगे कि जो भी उससे रिजल्ट आ रहा है, लोग आपके प्रोडक्ट को ज़्यादा खरीद रहे हैं, कम खरीद रहे हैं, वो चीज़ आप मेजर कर पाओगे अगर आपके पास एक ऑब्जेक्टिव रहेगा तो। आगे बात समझ में, सबसे पहला वाला वही हो गया, Kacha badam वाले अंकल हो गए, communication टास्क कैसे कस्टमर्स तक अपने प्रोडक्ट के बारे में जानकारी पहुंचानी है। सेकंड हो गया ऑब्जेक्टिव्स, कि उस जानकारी पहुंचाने से हम करना क्या चाहते हैं। कस्टमर्स अगर एक बार उसके लिए जान लेंगे तो कस्टमर्स का रिएक्शन क्या होगा, क्या हम हासिल क्या करना चाहते हैं हम उस चीज़ से। The goal of communication task in DAGMAR was as follows. Communication task के चार गोल हो सकते हैं जिसको हम ACCA भी बोल सकते हैं। इसकी Full form होती है awareness, comprehension, conviction and action. सबसे पहला है यहाँ पे Awareness. Awareness को सबसे इनिशियल communication टास्क माना जाता है, जिसके जरिए हम अपने प्रोडक्ट या ऑफर की Awareness फैला रहे हैं कस्टमर्स के दिमाग में या कस्टमर्स के मार्केट में कि हाँ भाई ये सेगमेंट है और इस सेगमेंट के लिए हमारा ये प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट मार्केट में है। ठीक है। सेकंड होता है Comprehension. Comprehension को हिंदी में बोलते हैं समझना। अब कस्टमर्स क्या कर रहे हैं, कस्टमर्स को पता तो चल गया वो प्रोडक्ट है, अब उसके बारे में वो ज्यादा जानने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, Comprehension का पर्पस ये होता है कि एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना हमारी ऑडियंस के अंदर कि प्रोडक्ट क्या है, किस बारे में है, कैसे काम करता है और उनके लिए कितने तरीके से यूजफुल हो सकता है वो। ठीक है, थर्ड होता है Conviction. Conviction का मतलब होता है उनके अंदर एक ओपिनियन जगाना या उनके अंदर एक बिलीफ जगाना। अभी तक हमने कस्टमर्स को अवेयर कर दिया, कस्टमर्स को बता दिया कि हाँ भाई ये सारी चीजें हैं, अब कस्टमर्स का भी तो रिएक्शन देखना पड़ेगा ना उसके लिए। Conviction डेवलप करने का मतलब हो गया कि उनके अंदर एक इंटरेस्ट या प्रेफरेंस पैदा करना। ठीक है, उनके बिलीफ बनाना कि हाँ भाई ये प्रोडक्ट है ना, उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है, उनको ये चीज़ फील आनी चाहिए।
ऑलराइट, फोर्थ आता है Action. Action के अंदर क्या कर रहे हैं कि एडवर्टाइजिंग के जरिए हम ये भी देख रहे हैं कि कस्टमर्स जो हैं वो परचेज में कन्वर्ट हो जाएं, कि कस्टमर्स अगर उस प्रोडक्ट के बारे में जान गए हैं, उनके अंदर फीलिंग डेवलप हो गई है, तो वो Action भी लें उस प्रोडक्ट के लिए, या उस प्रोडक्ट की मतलब खरीदारी वो करें, परचेज करें उस प्रोडक्ट को, तभी हमारा एडवर्टाइजिंग क्या होगा, सक्सेसफुल होगा वहां पे। तो इसे ही बोलते हैं ACCA, जो कि फर्स्ट पार्ट होता है dagmar का, जिसके जरिए हम communication task डेवलप कर रहे हैं। ठीक है, Awareness फैला रहे हैं, Kacha badam वाला गाना गा ले रहे हैं, Comprehension कर रहे हैं, अगर उनके कुछ डाउट्स वगैरह हैं तो वो क्लियर कर रहे हैं, Conviction उनके अंदर एक फीलिंग पैदा कर रहे हैं, और Action अगर वो चीज़, अगर कस्टमर Kacha badam खरीद रहा है तो वो Action हो गया उसका। ठीक है, आगे बात समझ में। However, in DAGMAR model, the issue does not end at just creating the communication task. अब communication task आपने बना लिया तो आपको क्या लगता है कि इशू खत्म हो गया या एडवर्टाइजिंग आपकी हो गई, टाटा बाय बाय? नहीं, ऐसा नहीं होता है। Because creating this task is very difficult if the objectives of advertising are not known. तो अगर आपने ऑब्जेक्टिव्स अच्छे से डिफाइन नहीं किए हैं तो कम्युनिकेशन मॉडल के जरिए, communication task क्रिएट करने के जरिए आप इफेक्टिवनेस नहीं जान पाओगे। इफेक्टिवनेस जानने के लिए आपको ऑब्जेक्टिव्स या जो गोल्स हैं एडवर्टाइजिंग के वो आपको डिफाइन करने पड़ेंगे, क्रिएट करने पड़ेंगे। If you do not know why you are communicating to the customer, then how will you communicate? अगर आपको पता ही नहीं है कि आप कम्युनिकेट क्यों कर रहे हो, क्या उद्देश्य है, तो आप कम्युनिकेट करोगे ही कैसे? Thus, DAGMAR then also involved defining the objectives for communication. तो dagmar में इसलिए ऑब्जेक्टिव वाला पार्ट भी आता है। ठीक है, सबसे पहले तो communication task वाला पार्ट आ गया, सेकंड पार्ट आता है ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करने वाला, तो अभी हम वो डिस्कस करेंगे। Defining objectives in the DAGMAR approach. The second most important task of DAGMAR was defining the objectives of advertising or of the communication task which were to be created. ठीक है, तो इसमें सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज मानी जाती है इस चीज को, क्योंकि अभी तक मैं यही चीज बताता हुआ आ रहा हूँ कि ऑब्जेक्टिव अगर आपको नहीं पता होंगे, आप अगर आपको गोल्स ही नहीं पता होंगे, उद्देश्य ही नहीं पता होगा, तो आप communication task करके क्या कर लोगे। Once you define the objectives, then the measuring of advertising result was comparatively easier. तो ऑब्जेक्टिव बनाने का ही मतलब यही होता है ताकि आप उसकी इफेक्टिवनेस, उसके रिजल्ट्स को अच्छे से मेजर कर पाओ एडवर्टाइजिंग के। With this move, Russell Colley also gave more responsibilities to the advertising department. और इसके जरिए रसल कोहली ने एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट पे टारगेट किया कि हाँ भाई, आप एडवर्टाइजिंग कर रहे हो ना, तो आप, आपके लिए कुछ चीज़ें और हैं जो आपको करनी है। Not only were they responsible for ads made, they were also responsible for how well they understood the objective of advertising and how they incorporate these objectives in their communication tasks. ठीक है, तो एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट को उन्होंने बोला कि हाँ भाई, आप ऐड तो बना रहे हो, ठीक है, वो तो आपका एक काम है, लेकिन उन ऐड का ऑब्जेक्टिव क्या है, आ, उन, मतलब एडवर्टीजमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या है, वो चीज़ आप डेवलप करो, वो चीज़ आप बनाओ, और उसके बाद उन, उनको अच्छे से इनकॉर्पोरेट करो अपने communication task में कि आपने ये ऑब्जेक्टिव बनाया था, ये आपको हासिल करना है और आपके एड में वो चीज़ दिखनी चाहिए कि ये आपका ऑब्जेक्टिव है। The objective of advertising in DAGMAR which are used to create communication task are as follows. तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव हैं जो dagmar में हो सकते हैं या dagmar के हो सकते हैं ऑब्जेक्टिव्स। सबसे पहला है concrete एंड measurable task. तो इसके जरिए जो एडवर्टाइजर है, जो भी एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट है, उसको ये सुनिश्चित करना पड़ता है कि वो अचीव क्या करना चाहता है हमारे जो भी कम्युनिकेशन कर रहा है, communication task कर रहा है, उसके जरिए। ये वो ब्रांड की इमेज को स्ट्रेंथन करना चाहता है, ब्रांड की प्रेजेंस को मैक्सिमाइज करना चाहता है, नए मार्केट में घुसना चाहता है, इंक्रीज करना चाहता है सेल्स को, करना क्या चाहता है वो, वो डिस्कस किया जाता है इसमें। measurable task होते हैं ये, कुछ टास्क वो डिसाइड कर लेता है जो कि मेजर किए जा सकते हैं। सेकंड होता है डिफाइन द target audience, कि किसको हम एडवर्टाइजिंग करेंगे, कौन हमारी target audience होगी, क्या वो यंगस्टर हो सकते हैं, क्या वो एडल्ट हो सकते हैं, क्या वो एल्डर एल्डरली एज पीपल हो सकते हैं, किसको हम टारगेट करने वाले हैं। थर्ड होता है Degree of change required, कि कितना हम चेंज कर सकते हैं उस चीज़ को। मतलब अगर लोगों में पहले से उसके लिए कुछ इमेज है, हम उसको चेंज करने के लिए कुछ एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं तो कितने, किस लेवल तक हम उसको चेंज कर सकते हैं। जैसे कि क्या होता है ना, एप्पल की एडवर्टीजमेंट आपने देखी होगी, एप्पल फोन्स की, वो क्या करता है, वो इस चीज़ पे फोकस करता है कि लोगों के दिमाग में तो पहले से है कि हमारे फ़ोन में जो है स्पाई लगा हुआ है, हमारा फ़ोन सब कुछ सुनता है, हमारा फ़ोन डेटा लीक कर देता है, प्राइवेसी नहीं है, ये सारी चीज़ें। तो एप्पल उस चीज़ पे फोकस करता है हमारे अपने एडवर्टीजमेंट में कि लोगों का परसेप्शन है ना उस तरफ, वो चेंज करता है कि एप्पल का फ़ोन लो और आपको प्राइवेसी मिलेगी बहुत ज़्यादा। तो वो चीज़ चेंज करना होता है कि कितनी डिग्री पे चेंज कर रहे हो आप उस चीज़ को, ठीक है। पहले से टाइम पीरियड डिसाइड करना भी एक बेनिफिशियल टास्क होता है एडवर्टाइजिंग में। आपको लगता है ना कि अगर आपको कोई प्रोडक्ट आया है, आप एक महीने तक उसकी ऐड चला दो तो आपका प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा ऐसे बिकने लग जाएगा और बहुत ज़्यादा पीक पे चला जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए टाइम पीरियड डिसाइड करना पड़ता है पहले कि आपके उसके इंट्रोडक्शन के एडवर्टीजमेंट में कितना टाइम लगाओगे, एक महीने तक आप उसकी इंट्रोडक्शन चलाओगे, उसके बाद उसके फीचर्स और बेनिफिट को कम्युनिकेट करोगे कस्टमर्स के पास, उसके लिए अगले तीन महीने आप यूज़ कर सकते हो। ब्रांड रिकॉल के लिए आप कितना टाइम देना चाहते हो, ये सारा टाइम है ना पहले से डिसाइड करना ही मतलब फ़ायदेमंद चीज़ रहती है, ठीक है। ये भी एक गोल हो गया, ऑब्जेक्टिव हो गया एडवर्टीजमेंट का। तो ये चार ऑब्जेक्टिव होते हैं। नेक्स्ट आ गया Importance of DAGMAR approach, कि क्या Importance है, क्या फ़ायदे हैं, क्या ज़रूरत है dagmar approach की। सबसे पहला है ग्रोथ इन मार्केट शेयर, कि जो भी कंपनी होती है वो एडवर्टीजमेंट करती है, अगर वो dagmar approach के जरिए एडवर्टीजमेंट कर रही है तो उसके मार्केट शेयर में एक बढ़ोतरी देखने को मिलती है कि dagmar approach बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है और उसके जरिए मार्केट शेयर वो कमा सकती है। सेकंड होता है इंप्रूव सेल्स टर्नओवर। ऑब्वियसली अगर आप कोई एडवर्टीजमेंट कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपका जो सेल्स टर्नओवर है, सेल्स फिगर्स हैं, वो इंप्रूव होती हैं, वो बढ़ती हैं।
थर्ड Importance होता है perform complete selling function. DAGMAR के जरिए आप ना केवल एडवर्टीजमेंट पे ध्यान दे रहे हो, आप कस्टमर्स पे भी ध्यान दे रहे हो, आप सेगमेंटेशन पे भी ध्यान दे रहे हो कि किस कस्टमर को हमें सर्व करना है, क्या सर्व करना है, उनको क्या क्या बताना है। तो कंप्लीट एक सेलिंग पैकेज बोल सकते हैं dagmar को, सेलिंग फंक्शन बोल सकते हैं dagmar को, ठीक है। फोर्थ होता है advertise a special reason to buy. अब dagmar के जरिए आप कस्टमर्स तक Awareness तो पहुंचा रहे हो, लेकिन उनका Comprehension भी तो कर रहे हो, उनका Conviction भी तो कर रहे हो, उनके अंदर फीलिंग भी तो डेवलप कर रहे हो। तो फीलिंग डेवलप कर रहे हो, that means उनको एक स्पेशल रीजन दे रहे हो कि हमारा प्रोडक्ट आप खरीद सकते हो। फिफ्थ होता है create awareness about the product and brand existence. क्योंकि ये एडवर्टीजमेंट है इसलिए उसके जरिए आप क्या कर रहे हो, प्रोडक्ट की Awareness फैला रहे हो, ब्रांड एग्जिस्टेंस बता रहे हो कस्टमर्स को कि हाँ भाई ये वाला ब्रांड भी है इसमें और ये वाला प्रोडक्ट हम ऑफर करते हैं। Impart information regarding benefits and distinctive features of the product. तो जो भी प्रोडक्ट है, मतलब एडवर्टीजमेंट में ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें होती हैं, उसका बेनिफिट बताओगे, उसके फीचर्स वगैरह बताओगे, तो एक तरह से एडवर्टीजमेंट का ही मतलब एडवर्टाइजिंग का ही Importance बोल सकते हो इसको। सेवन्थ होता है correct false impression, wrong information and other hindrances to sales. जैसे कि मैंने बताया था कि आप Degree of change कितना required है उसमें, तो वो ऑब्जेक्टिव अगर आप डिसाइड कर रहे हो तो आपको पता चल जाएगा कि लोगों के मन में इस ब्रांड के लिए पहले से क्या है धारणा, और उसको आप चेंज कर सकते हो dagmar approach के जरिए, ठीक है। एट्थ होता है aid sales force with sales promotion and selling activities and boost their morale. Sales force को भी हेल्प कर सकते हो आप dagmar approach के जरिए। अगर आप सेल्स फोर्स तक ये चीज़ पहुंचा रहे हो तो उनकी सेलिंग एक्टिविटीज़ में और सेल्स प्रमोशन में क्या बोलते हैं, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी, बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा आपको उनकी परफॉर्मेंस और उनका मोराल बढ़ेगा कि कंपनी एडवर्टीजमेंट के जरिए बहुत ज़्यादा मतलब काम कर रही है, कस्टमर्स को ये सारी चीज़ें बता रही है, उनकी क्वेरीज को सुन रही है, तो उनका मोराल बढ़ेगा, ज़्यादा अच्छी तरीके से वो सेल कर पाएंगे। तो ये तो थे कुछ Importance dagmar approach के। अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एक ही एग्जाम्पल है, एक मतलब ऐसे इमेजिनरी एग्जाम्पल बोल सकते हो जैसे, लेकिन आप समझ जाओगे। सबसे पहले देखते हैं Awareness के लिए कंपनी क्या कर सकती है। इसमें ACCA वाला ही लेंगे हम, ठीक है, Awareness, Comprehension, Conviction और Action वाला। तो सबसे पहले Awareness फैलाने के लिए कंपनी है ABC। Company ABC spread awareness among the consumers about a new product, electric cars launch in the market. Company ने एक इलेक्ट्रिक कार लॉन्च की और कस्टमर्स तक उसकी Awareness फैला दी, ठीक है। कस्टमर्स को बता दिया कि हाँ भाई ये इलेक्ट्रिक कार है और इसको हम बनाते हैं। In the comprehension stage, company ABC represents its consumers the features of new product and reminds the consumer of company ABC logo and brand name. अब कंपनी ABC है तो अपना लोगो तो दिखाएगी ना वो कि हाँ भाई कौन सी कंपनी से आप खरीद रहे हो, ये है, मतलब दिमाग में छप जाता है। जैसे अभी मैं नाइकी का नाम लूंगा तो आपको टिक वाला लोगो दिख जाएगा, अभी मैं एडिडास का नाम लूंगा तो आपको एडिडास का लोगो दिख रहा है आपके दिमाग में, है ना। तो ये सारा लोगो एक दिमाग में डालना पड़ता है कंपनीज को, ठीक है, वो एडवर्टाइजिंग के जरिए ही डालती हैं।
तो कंपनी एबीसी लिमिटेड अपने जो भी प्रोडक्ट है उसके फीचर्स बताएगी, उसके जो भी न्यू प्रोडक्ट आने वाले हैं वो सारा बताएगी और बताएगी कंपनी का लोगो कैसा दिखता है, ब्रांड नेम क्या है। In conviction stage, company ABC connects the consumer emotionally to the new product so that the consumer establishes an emotional preference to the company ABC brand. अब क्या करती है ना कंपनीज, इमोशनल चीज़ें अटैच करने लग जाती है अपने प्रोडक्ट के साथ। आपने एडवर्टीजमेंट देखा होगा, नाइकी का एडवर्टीजमेंट देखा होगा, भाई स्पोर्ट्स पर्सन के लिए मतलब वो जन्नत बना देते हैं एडवर्टीजमेंट को, बोलते हैं हाँ भाई स्पोर्ट्स पर्सन ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, जो भी सारी चीज़ें हैं ना। और किसका एग्जाम्पल ले सकते हो आप, मैगी का एग्जाम्पल ले सकते हो। मतलब ऐसे रिश्ते विश्ते बनाने हैं, मम्मी के पास गया, मम्मी भूख लगी है क्या करूँ, मम्मी बोलती है दो मिनट में मैगी बना के लाती हूँ। तो वो चीज़ क्या है, एक इमोशनल अटैचमेंट है। कोका कोला की ऐड आपने देखी होगी, भाई टेनेट आता है, उससे पैसे मांगने आता है टेनेट से लैंडलॉर्ड, और फिर लैंडलॉर्ड को वो क्या करता है, कोका कोला पिला देता है। तो मतलब एक तरह से अटैचमेंट बनाने की कोशिश करी जाती है ब्रांड्स के जरिए Conviction स्टेज में। लास्ट होता है in action stage, consumer purchase the product and company ABC makes sales. ठीक है, तो Action स्टेज में क्या करती है कंपनी, सेल्स बनाती है। कंज्यूमर जो है वो अपना मतलब Action ले रहे हैं, वो अपना जो भी इंटरेस्ट है वो शो कर रहे हैं Action लेने के जरिए, वो कंपनी के प्रोडक्ट को यूज करने के जरिए। ठीक है, तो ये तो था एक एग्जाम्पल। अब भाई बात करते हैं Criticism की। dagmar के Criticism क्या होते हैं। सबसे पहला है प्रॉब्लम विद रिस्पॉन्स हायरार्की। अब dagmar में कुछ अप्रोच बताई गई है, Awareness, Comprehension, Conviction, Action. एक हायरार्की बताई गई है कि इसके होकर जो कंज्यूमर हैं वो गुजरते हैं। लेकिन हमेशा ऐसा तो नहीं होता है ना, हमेशा क्या आप कस्टमर्स को अवेयर कराओगे, Comprehension दोगे, Conviction दोगे, फिर वो Action लेंगे? नहीं, कोई कोई कस्टमर होते हैं भाई डायरेक्ट Action लेते हैं, उनको नहीं पता प्रोडक्ट के बारे में कुछ नहीं पता भाई, क्या पता वो किसी ऐसी लोकेशन पे गए हों, उनको कुछ पता ना हो उस चीज़ के बारे में, उन्होंने खरीद लिया है ना। कंपनी ने भाई Awareness तो नहीं फैलाई, Comprehension तो नहीं किया, Conviction तो नहीं किया। आप क्या करते हो, बाहर जाते हो तो आप पानी की बॉटल, आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगी है, आप आसपास आपके पास पानी नहीं है, लेकिन एक शॉप पे पानी बिक रहा है, लेकिन आप उसको, आपको उसकी ब्रांड के बारे में नहीं पता है, तो क्या आप नहीं खरीदोगे क्या? भाई प्यास लगी है, आपको प्यास बुझानी है वहाँ पे, तो आपकी ऐसी नीड है। तो dagmar अप्रोच एक हायरार्की बताती है हमें, जो कंज्यूमर्स हमेशा फॉलो नहीं करते हैं, लेकिन काफ़ी हद तक फॉलो करते हैं, क्योंकि ये Criticism है तो हमें कुछ ना कुछ तो बोलना है ना इसमें, तो इसलिए रिस्पॉन्स हायरार्की फॉलो नहीं होती है, ये बोल रहा है। सेकंड होता है sales as the advertising goal. अब इस अप्रोच के जरिए ये बोला गया है कि अगर आपकी एडवर्टाइजिंग से सेल्स बढ़ रही है तो मतलब आपकी एडवर्टाइजिंग इफेक्टिव है, जो कि चीज़ सही नहीं होती है। क्या पता एडवर्टाइजिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो और सेल्स फिगर तुरंत ना बढ़े, तो क्या आप उस साल में बोल दोगे, जैसे एक साल में आपने एडवर्टाइजिंग की दबा के बहुत अच्छी एडवर्टाइजिंग की, बहुत मतलब उच्चतम लेवल पे बोलते हैं ना वो एडवर्टाइजिंग की, लेकिन आपकी उतनी सेल्स नहीं आई, तो ऐसा थोड़ा ना बोलोगे कि एडवर्टाइजिंग आपकी उतनी इफेक्टिव नहीं थी। तो ये चीज़ dagmar अप्रोच इग्नोर करती है। dagmar अप्रोच बोलती है अगर आप एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, ये सारी चीज़ें फॉलो कर रहे हो, तो आपकी सेल्स बढ़ेगी, और सेल्स बढ़ेगी that means आपका एडवर्टाइजिंग इफेक्टिव होगा, एडवर्टाइजिंग का गोल मीट हो रहा है, जो कि सच नहीं है।
थर्ड होता है प्रैक्टिकलिटी एंड कॉस्ट। अब प्रैक्टिकलिटी की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी फर्म्स होती हैं ना, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, वही dagmar अप्रोच ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ कर पाती हैं, क्योंकि उनके पास बहुत पैसा बोल सकते हो आप, या बहुत टाइम बोल सकते हो, बहुत स्टोरीज होती हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जो ये चीज़ सोचते हैं, क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव रिसर्च चाहिए होती है कि कैसे स्टोरी बनाएं, कैसे Awareness फैलाएं, कैसे Conviction करें, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो dagmar अप्रोच इतनी प्रैक्टिकल नहीं है स्मॉल बिजनेसेस के लिए, और इसमें बहुत ज़्यादा पैसे भी खर्च हो सकते हैं, जिससे आपका एडवर्टाइजिंग का जो बजट है वो हिल सकता है, ठीक है। थर्ड होता है इनहिबिट्स क्रिएटिविटी। इनहिबिट्स का मतलब हो गया स्टॉप क्रिएटिविटी, मतलब रोकना बोल सकते हो एक तरह से, ठीक है। तो dagmar अप्रोच एक प्लान्ड और रैशनल अप्रोच है जिसके जरिए आप एडवर्टाइजिंग ऑब्जेक्टिव सेट कर सकते हो, मतलब एक तरह से स्ट्रक्चर्ड वे होता है एक। dagmar अप्रोच के जरिए आप ये सारी चीज़ें प्लान कर सकते हो, आप कुछ अपनी तरीके से क्रिएटिविटी नहीं कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि आप ये चीज़ कर सकते हो एडवर्टाइजिंग में, ये सारी चीज़ें चेंज कर सकते हो, dagmar अप्रोच बोलती है ना बेटा ना, कुछ चेंज नहीं करना, जो हम बता रहे हैं वो करना है, ठीक है। उसमें गोल सेट करो, फिर आप क्या करो, communication task करो और फिर रिजल्ट मेजर करो और कुछ मत करो। dagmar अप्रोच ये बोलती है। तो क्रिएटिविटी पे कहीं ना कहीं जोर नहीं दिया गया है dagmar अप्रोच में। तो यही था इस वीडियो में। I hope आपको समझ में आया होगा dagmar अप्रोच क्या होती है, क्या होता है communication task, कैसे डेवलप करते हैं communication task, कैसे Kacha badam वाले अंकल गाना गा गा के सबको अवेयर करते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में, और कैसे हम ACCA approach use करते हैं communication task के लिए। और सेकंड होता है हम कैसे एडवर्टाइजिंग के गोल्स को डिफाइन कर सकते हैं पहले ही, ताकि हम उसके रिजल्ट्स को मेजर कर पाएँ एडवर्टाइजिंग के, ठीक है। और क्या कुछ Importance होते हैं, क्या कुछ Criticism होते हैं dagmar अप्रोच के। तो अगर कोई भी डाउट है इस वीडियो में, कोई भी दिक्कत है, कोई भी परेशानी है, तो नीचे कमेंट सेक्शन होता है, आप जाके लिख सकते हैं। और अगर पसंद आई है वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर देना, और लाइक अगर कर ही रहे हो, आपने मन बना लिया कुछ हो जाए लाइक करके मानेंगे आज तो, तो साइड में सब्सक्राइब होता है तो उसका भी मन बना लो कि कुछ हो जाए सब्सक्राइब करके मानेंगे। एजुकेशनल चैनल है, थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा आपकी साइड से, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.